हेलो एवरीवन, मैं विवेक सिंह आप सभी का हार्दिक अभिनंदन इस्तकबाल करते हुए आपका आपके परिवार super coaching Bihar by Testbook पर स्वागत करता हूं। तो कैसे हैं आप सभी, क्या है हाल चाल आप सभी के? और का हाल बा ए बिहार है? exam date आ गई, लुत्ती लागल बा, बढ़िया लागता, डर लागता, मजा आवता, आवे के चाहिए। काहे कि अब ई डर नो तरह के सक्सेस की ओर लेके जाइए। दुनिया एक तरफ, डर एक तरफ, सक्सेस एक तरफ और सक्सेस के बाद की कहानी एक तरफ। तो याद रखना दोस्त, अब ये जो डर है ना, मजा आ रहा होगा। जानते हो, तुमसे ज़्यादा एक्साइटेड मैं हूँ, तुमसे ज़्यादा एक्साइटेड मैं हूँ। मैं भी यही सोच रहा हूँ कि अब क्या ऐसा किया जाए, क्या ऐसा किया जाए कि बच्चों को सर क्या कि एकदम बस सिलेक्शन हो जाए, कहीं बच्चे जाकर ये रैपिड फायर कोर्स ना लें, कहीं कुछ कोर्स भी ना लेना पड़े और बच्चे बिना किसी पैसे को वेस्ट किए, बिना कुछ किए अपनी पढ़ाई को शानदार कर लें, शानदार कर लें। सर क्या इस पर बहुत सारी चीज़ें हम ट्राई कर रहे हैं, या अगर फीस हो तो इतनी कम हो, इतनी कम हो कि बच्चा कहे ठीक है सर इतना तो हम एफर्ट कर सकते हैं और इतने में अगर इतना मिल रहा है सर फिर तो बहुत अच्छी बात है। तो देखो सर क्या धुआं मचाने का समय आ चुका है, देखते हैं सर क्या है, देखते हैं। आ जाओ, welcome welcome दोस्त। आप सभी जानते हो कि आपका क्या, आप सभी जानते हो कि आपके बिहार सीजीएल की exam date आ चुकी है। एक सेकंड बच्चों, देखो जो आपका बिहार सीजीएल है, बिहार सीजीएल की exam date आ चली है और ये exam date 26 नवंबर और 27 नवंबर को होने वाली है। ये जो परीक्षा है सर आपकी क्या, ये जो परीक्षा होगी ये 26 नवंबर और क्या सर 27 नवंबर को होने वाली है। और आप सभी चाहते हो सर क्या कि आप सभी चाहते हो कि ये जो 26 और 27, ये जो 26 और 27 नवंबर की जो परीक्षा तिथि है ना, इसमें हम सभी सर क्या हो जाए, सेलेक्ट हो जाए। लेकिन सर क्या बच्चे कितने हैं? बच्चे तो हैं नौ लाख बारह हजार, नौ लाख बारह हजार और वहीं पर सिलेक्शन सिर्फ होगा सर कितने का, बाईस सौ का, बाईस सौ का। और मेंस में, और जबकि जो मेंस परीक्षा होगी, जो मुख्य परीक्षा होगी, उसमें कितने बच्चे जाएंगे? उसमें केवल और केवल बारह हजार बच्चे जाएंगे। अब ये छब्बीस और सत्ताईस की जो परीक्षा है ये बारह हजार की जद्दोजहद वाली परीक्षा है, जहाँ पे नौ लाख बारह हजार से अधिक बच्चे परीक्षा में बैठने वाले हैं। सर हमारी तैयारी कैसी हो, अगले 50 से 60 दिनों में हम अपने स्टडी को किस प्रकार एंड अप करें, किस प्रकार हम अपनी स्टडी को आगे बढ़ाएं, जिससे सर क्या हमें कम समय में सर क्या अच्छा रिजल्ट मिले। और आप सभी जानते हो कि सर देखो, आपकी रीजनिंग, आपके रीजनिंग और मैथ के बाद या रीजनिंग के बाद अगर कोई सब्जेक्ट है जो सर सबसे इंपॉर्टेंट है वो है साइंस। क्योंकि देखो मैथ हम बचपन से पढ़ रहे हैं, मैथ के बारे में हम सब जानते हैं, लेकिन being a arts student, being a sir क्या बीए करने वाला, बीइंग अ कॉमर्स करने वाले बच्चे को सर कैसे साइंस की जाए, है ना। सर देखो जो आपका क्या, देखो जो आपका ऐसा बच्चा जो बीए पढ़ा है या जो बच्चा सर क्या कॉमर्स लिया है, उसको साइंस बिल्कुल उसको लैंग्वेज तक समझ में नहीं आ रही है, तो वो क्या करेगा दोस्त? तो उसके लिए क्या, और सर क्या चाहते तो सारे हैं नौकरी पाना। तो सर देखो उसके लिए सर क्या एक प्रॉपर प्लान है मेरे पास, और उस प्रॉपर प्लान को अगर आप क्या करोगे सर, अगर आप उस प्रॉपर प्लान को क्या करते हो, अप्लाई करते हो, तो याद रखना इसी तरीके से तीर क्या होगा सर, निशाने पर लगेगा। अगर सर देखो जो प्लान है, अगर आप प्लान के अकॉर्डिंगली गए, प्लान के अकॉर्डिंग गए सर, याद रखोगे आप क्या सर, याद रखोगे सर क्या, तो आप बिल्कुल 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 अपने टारगेट को हिट करोगे। और देखो सर कैसे है वो हमारा प्लान। सर देखो सबसे पहली बात हमें जो पढ़ाई करनी है वो कैसे पढ़ाई करनी है, तो हमें सर क्या एक टारगेट सेट कर लेना है। एक टारगेट सेट करना है सर क्या साइंस का, याद रखोगे साइंस का एक टारगेट सेट करना है और साइंस बेस्ड स्टडी करनी है। याद रखोगे टारगेट बेस्ड स्टडी। और अगर मैं बात करूं साइंस के बारे में, तो देखो जो आपकी साइंस है ना, साइंस साइंस कितने सेक्शंस में डिवाइड है, तो याद रखोगे सर साइंस आपकी तीन सेक्शंस में डिवाइड है, सभी जानते हो। एक आपका होगा बायोलॉजी, एक आपका क्या होगा सर, एक आपका होगा बायोलॉजी, दूसरा क्या होगा सर आपका, दूसरा होगा आपका फिजिक्स, फिजिक्स होगा, और तीसरा आपका होगा सर क्या, केमिस्ट्री, केमिस्ट्री, केमिस्ट्री। और आप सभी को सर ये नहीं समझ में आता कि सर क्या हम शुरू कहाँ से करें, हम शुरुआत कहाँ से करें, कौन सा सब्जेक्ट हमारे लिए आसान होगा, कौन सा टफ होगा, किसको पढ़ना आसान, किसको पढ़ना टफ, किससे ज़्यादा क्वेश्चन, किससे कम क्वेश्चन, कितना पढ़ा जाए कि सर क्या हमारा सिलेक्शन हो जाए। तो अगले में आपको सर क्या आने वाले पचास दिन की फिफ्टी डेज की स्टडी स्ट्रेटजी बताने वाला हूं। अगर आप अगले पचास दिन सिर्फ मुझे अपना दो से ढाई घंटा देते हो, अगर आप मुझे अपना सर क्या दो से ढाई घंटा देते हो, तो याद रखोगे साइंस में सर क्या पच्चीस में से पच्चीस क्वेश्चन बनवाने की जिम्मेदारी मेरी है, सौ मार्क्स दिलवाने की जिम्मेदारी मेरी है। अगर जितना मैंने कह दिया आपने वो पचास दिन कर लिए ना सर, तो ये दो से ढाई घंटे का समय देकर आप साइंस में सौ में से सौ नंबर सर क्या आप पच्चीस में से पच्चीस स्कोर कर सकते हो। तो आओ सर बात करते हैं। देखो साइंस में जो आपकी बायोलॉजी है, देखो मैं बात करूं सर क्या साइंस में, साइंस में जो बायोलॉजी है, यहाँ से आपको सबसे ज़्यादा क्वेश्चंस देखने को मिल सकते हैं। तो पहले सर क्या करना है सर, पहले हमें बायो को फिनिश करना है। बायो को कैसे फिनिश करना है, बायो को सीधे एमसीक्यू पे मत अटैक करना। देखो पूरी दुनिया एमसीक्यू करवाती है, पूरी दुनिया एमसीक्यू करवा रही है, लेकिन सर क्या आपको सीधे एमसीक्यू पे नहीं आना, पहले आपको उसके पीछे का रीज़न जानना है, उसके पीछे का कॉज जानना है, उसके पीछे की थ्योरी जाननी है। तो आप क्या करो सर, आप बायोलॉजी की सर क्या सबसे पहले थ्योरी कंप्लीट करोगे, थ्योरी जिसे आप कहते हो सर क्या सिलेबस, सिलेबस, सिलेबस। यही काम आप सर क्या फिजिक्स के साथ भी करोगे और यही काम आप क्या करोगे सर केमिस्ट्री के साथ भी करोगे। और एक के बाद एक, एक साथ नहीं दोस्त, एक साथ नहीं, एक के बाद एक बायो, बायो के बाद फिजिक्स और फिजिक्स के बाद केमिस्ट्री, एक के बाद एक करोगे बिल्कुल आसान होगा। लेकिन सर कैसे करना है, क्या है, कैसे करना है सर, आओ देखते हैं। बस आपको सर क्या याद रखोगे, ये तीन गोल्डन स्टेप्स अपनाने हैं सर किसमें, तो याद रखोगे अपने साइंस को अच्छा करने के लिए। सबसे पहले क्या करो sir, complete your syllabus, complete your syllabus याद रखोगे, सिलेबस को कंप्लीट करो। बताऊंगा ये भी कहां से होगा, कैसे होगा। इसके बाद आपको क्या करना है sir, practice previous year questions. और साइंस में याद रखोगे अगर तुमने प्रीवियस ईयर क्वेश्चन बना लिए हैं तो याद रखोगे तुम, तुमने 70% काम कर लिया। अब ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सर कौन से होंगे, कौन से होने चाहिए सर? आप तो आप कह रहे हो कि सर प्रीवियस ईयर क्वेश्चन लगाओ, जबकि bihar ssc cgl में पेपर तो सर सिर्फ दो ही बार हुआ है। सर क्या हमें पचासी क्वेश्चन मिला, ये तो हम आज ही प्रैक्टिस कर लें, हमारा सत्तर परसेंट हो गया। नहीं दोस्त, बिल्कुल नहीं। bihar ssc cgl के पेपर लगाओ, उसके साथ साथ आप बीपीएससी के क्वेश्चंस लगाओ, बीपीएससी के क्वेश्चंस लगाओ, उसके साथ साथ आप क्या करो, आप बिहार एसआई के क्वेश्चन लगाओ, बिहार एसआई क्वेश्चन लगाओ। याद रखोगे बिहार सीजीएल, बीपीएससी, बिहार एसआई, उसके साथ साथ आप अदर स्टेट्स सर क्या आप सेंट्रल सीजीएल जो ssc cgl होता है, आप ssc cgl के क्वेश्चन लगाओ, आप एसएससी सीएचएसएल के क्वेश्चन लगाओ, बिहार सीएचएसएल के क्वेश्चन लगाओ, एसएससी एमटीएस के क्वेश्चन लगाओ, और या आप सर क्या आप रेलवे के क्वेश्चन लगाओ। आप क्या करो, आप रेलवे के क्वेश्चन लगाओ। और अगर आप इनके क्वेश्चन लगा ले गए ना, मैं बताऊं आपको, आप साइंस में अस्सी परसेंट से ज़्यादा स्कोर कर लोगे, ज़्यादा से ज़्यादा स्कोर कर लोगे सर क्या, अगर आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को लगा के जाते हो। और वहीं पे सर क्या अंतिम में आप क्या अपने आप को जांचने के लिए एक मॉक टेस्ट लगाओ, एक मॉक टेस्ट लगाओ। याद रखोगे सर क्या, आप अपने आप को जांचने के लिए एक मॉक टेस्ट लगाओ, सिलेबस को कंप्लीट करो, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को सर क्या करो, प्रैक्टिस करो। और ये तीन स्टेप अगर आपने कर लिए ना, पहले इसको फिनिश, फिर इसको फिनिश, फिर इसको फिनिश, नंबर एक पे ये काम करो, नंबर दो पे ये करो और नंबर तीन पे ये काम करो, और तुम्हें तुम्हारे सिलेक्शन से, तुम्हें तुम्हारी मंजिल से कोई नहीं रोक सकता, याद रखो, कोई भी नहीं रोक सकता, याद रखोगे। देखो सर, जो टॉपर्स होते हैं ना, वो कैसे पढ़ते हैं, कैसे पढ़ते हैं, और देखो सर क्या मैं आपको क्या पढ़ाने वाला हूं। देखो एक प्लेटफॉर्म है आपका द यूट्यूब, यूट्यूब, और आप ये वीडियो भी कहाँ देख रहे हो, यूट्यूब पे देख रहे हो। और यूट्यूब पे किस चैनल पे देख रहे हो, तो यूट्यूब पे आप देख रहे हो सर क्या, super coaching Bihar by Testbook. तो super coaching Bihar by Testbook से मैं विवेक सिंह आपको सर क्या एक बात बताने वाला हूँ। और साइंस कैसे सौ में से सौ लाएं, क्या करना पड़ेगा जिससे आपको सौ में से सौ मिलेगा बिना पैसे खर्च किए, बिना पैसे खर्च किए साइंस में सौ कैसे लाओगे। देखो सर क्या, सुनो, मेरी दो क्लासेस होती हैं, मेरी दो क्लासेस होती हैं, याद रखोगे। एक क्लास होती है शाम के छः बजे, मेरी क्लास होती है सर कितने बजे, शाम के छः बजे। और मेरी एक क्लास होती है सर क्या, रात के दस बजे, रात के दस बजे, मंडे टू सैटरडे, सोमवार से शनिवार, ठीक है सर। क्या मेरी क्लास होती है शाम के छः बजे और रात के दस बजे, सोमवार से सर क्या शनिवार तक ये क्लास होती है। शाम के छः बजे मैं आपको क्या पढ़ाता हूँ दोस्तों, याद रखोगे, शाम के छः बजे मैं आपको पढ़ाता हूँ आपके थ्योरी। मैं आपके लिए लेके आता हूँ सर क्या थ्योरी, पूरी की पूरी कंप्लीट थ्योरी, डिटेल्ड थ्योरी लेके आता हूँ। और ये थ्योरी चैप्टर वाइज होती है, मतलब आज फिजिक्स पढ़ाऊँ, आज सर क्या बायोलॉजी के अगर आज किसी एक टॉपिक को है तो कल कोई और टॉपिक, सर क्या टॉपिक वाइज क्लास चलती है थ्योरी में। पहले बायोलॉजी फिनिश कर रहा हूँ और बायोलॉजी अप्रॉक्स फिनिश पे भी है, फिर फिजिक्स चालू कर दूंगा, फिर केमिस्ट्री। मतलब जो आपकी छः बजे वाली क्लास है इसमें थ्योरी है, तो थ्योरी का इस प्रकार से शेड्यूल है कि थ्योरी आपके सर क्या नवंबर फर्स्ट वीक में ख़त्म हो जाएगी। नवंबर फर्स्ट वीक में आपकी पूरी की पूरी थ्योरी वाली क्लास होगी जो खत्म हो जाएगी। सर इतनी थ्योरी पढ़ा दोगे सर फिर प्रैक्टिस कब करेंगे? तो याद रखोगे जो आप थ्योरी पढ़ रहे हो, इस थ्योरी की जो प्रैक्टिस होती है, मैं शनिवार को, मैं क्या करता हूं दोस्त, मैं शनिवार को, शनिवार शनिवार राती हमें नींद नहीं आती, हम मैं शनिवार को इन थ्योरी के एमसीक्यू लेके आता हूँ। क्या सर, जो भी मैंने चैप्टर मंडे से फ्राइडे तक पढ़ाए हैं, जो भी चैप्टर, चाहे मैं रिप्रोडक्शन पढ़ा रहा हूँ, चाहे मैं आपको डाइजेशन पढ़ा रहा हूँ, ब्लड पढ़ा रहा हूँ, नर्व सिस्टम पढ़ा रहा हूँ, लाइट पढ़ा रहा हूँ, पीरियोडिक टेबल पढ़ा रहा हूँ, एटम्स एंड मॉलिक्यूल पढ़ा रहा हूँ, इलेक्ट्रिसिटी पढ़ा रहा हूँ, मैग्नेटिज्म पढ़ा रहा हूँ, मोशन पढ़ा रहा हूँ, मैं कुछ भी पढ़ा रहा हूँ, तो मैं उन सबके जो भी मैंने पढ़ाया उन सबके एमसीक्यू याद रखोगे, जिसमें previous year question plus plus sir क्या guess paper, plus guess paper याद रखोगे, previous year question plus guess paper मैं शनिवार को लेके आता हूं, जहां पर सर क्या हम इन्हें करते हैं 12 से 3, 3 घंटे, 3 घंटे शनिवार को हम 12 से 3 इन थ्योरी के एमसीक्यू करते हैं। और जो रात के 10 बजे है ना सर, ये है, ये है मिक्स क्वेश्चन की क्लास, पेपर के जैसा, पूरे पेपर जैसा। सर क्या जो जगराता होता है वो कैसा होता है सर, इस क्लास का नाम है साइंस का जगराता, आप यूट्यूब पर सर्च करोगे आ जाएगा। और ये पूरा का पूरा पेपर जैसा होता है, जैसा पेपर होगा वैसा ही सर क्या याद रखोगे, ये जगराता वाली क्लास होती है, याद रखोगे। ये यूट्यूब का शेड्यूल है। और इसके साथ साथ हम और मैराथन्स भी करते हैं जहाँ पे हम साइंस के पूरे सवालों को कवर करते हैं। जैसे इस रविवार, जैसे इस शनिवार मैंने एक आपकी एक्स्ट्रा क्लास रखी है सुबह 9 बजे, जिसमें मैं आपको लाइट पढ़ाऊंगा, जिसमें मैं आपको क्या पढ़ाने वाला हूँ, जिसमें मैं आपको लाइट चैप्टर को पढ़ाने वाला हूँ, आपके प्रकाश टॉपिक को पढ़ाने वाला हूँ इस शनिवार को सुबह। तो सर क्या हम ऐसे ही सर क्या नए नए तरीके ढूंढते हैं आपको पढ़ाने को। तो बस आप मेरी ये छः बजे और रात दस बजे वाली क्लास सर क्या पच्चीस नवंबर तक कर लो। सर कब तक? पच्चीस नवंबर तक कर लो। याद रखोगे सर क्या एक सवाल नहीं छूटेगा मेरे दोस्त, एक सवाल नहीं छूटेगा, एक क्वेश्चन नहीं छूटेगा, एक बात नहीं छूटेगी, याद रखना, कुछ भी नहीं छूटने वाला, याद रखोगे। और आइए सर एक बार हम साइंस के सिलेबस पर डिस्कस करते हैं और क्या है साइंस का सिलेबस, कैसे पढ़ना है हमें, क्या करना है, आइए सर इस पर हम जिक्र करते हैं। सर देखो जो साइंस है, साइंस का सिलेबस क्या है, किस तरीके से हमें पढ़ना है। देखो साइंस के सिलेबस को मैंने सर क्या एक अलग तरीके से डिजाइन किया है। देखो सर साइंस का सिलेबस मैंने बहुत अलग डिजाइन किया है। आपने आज से पहले भी साइंस पढ़ी होगी, पर आज जो आप सिलेबस का डिजाइन देखोगे सर क्या एकदम बेस्ट क्लास है, टॉप क्लास। सर सबसे पहले हम सर शुरू करेंगे फिजिक्स में, जनरल फिजिक्स, जहाँ पे सर क्या हम पढ़ेंगे सर क्या, जहाँ पे हम पढ़ने वाले हैं आपके यूनिट एंड मेजरमेंट को। बाकी सर देखो जितनी भी इकाइयाँ उकाइयाँ हैं सब चीज़ के बारे में पढ़ेंगे फिजिक्स के अंदर। फिर उसके बाद सीधे हम आएंगे सर क्या आपके हीट वाले चैप्टर पे, फिर वेव्स और साउंड पे आएंगे, फिर हम आते हैं ऑप्टिक्स। ऑप्टिक्स के अंदर हम light, ray optics, wave optics, reflection, refraction, ये सब पढ़ेंगे वहाँ पे। उसके बाद हम सर किस पे आएंगे, इलेक्ट्रोस्टैटिक्स पे, जहाँ पे स्थिर वैद्युतिकी के बारे में पढ़ेंगे, जहाँ पे हम सर क्या इलेक्ट्रोस्टैटिक्स, जहाँ पे चार्जेस वार्जेस के बारे में पढ़ लेंगे, इनके सर क्या जो फील्ड होती है, ओम्स लॉ होते हैं, इन सब के बारे में पढ़ेंगे। उसके बाद हम विद्युत धारा अलग से पढ़ेंगे, वैद्युतिकी इलेक्ट्रोस्टैटिक्स अलग पढ़ेंगे, विद्युत धारा हम अलग पढ़ेंगे, जहाँ पे करंट करंट इलेक्ट्रिसिटी और मैग्नेटिज्म, जहाँ के जहाँ पे हम अल्टरनेटिंग करंट, डायरेक्ट करंट, आपका ट्रांसफार्मर, आपका क्या सर रेक्टिफायर, ये सब जो होते हैं उपकरण, इनके बारे में पढ़ेंगे। फिर हम मॉडर्न फिजिक्स, आपका एक नया ऐड किया हुआ सिलेबस है मेरे द्वारा, that is what, that is the modern physics. और फिर हम अटैक करेंगे किस पे, हम फिर अटैक करेंगे आपके मॉडर्न फिजिक्स पर, और फिर हम आएंगे मॉडर्न फिजिक्स पे। फिर उसके बाद आपके सर क्या BSSC CGL special, Bihar SSC special को हम स्टार्ट करेंगे। जो bihar ssc स्पेशल आपका है सर क्या, द एस्ट्रो साइंस, द खगोलीय और अंतरिक्ष विज्ञान। और उसके बाद प्रमुख वैज्ञानिक उपकरण, आविष्कार, आविष्कारक, अनुसंधान संस्थान और विज्ञान की प्रमुख शाखाएं आदि। और last but not the least हम आएंगे मिसलेनियस पे। ये सर क्या इतने में हम फिजिक्स पढ़ेंगे। फिजिक्स के बाद सर हम आएंगे केमिस्ट्री, और केमिस्ट्री इतना अगर आपको कोई पढ़ा दे तो मेरे भाई कह देना, मेरे भाई मुझसे कहना सर क्या इतनी केमिस्ट्री हमने पढ़ी थी, कोई पढ़ा दे तो कहना। सर क्या हम सबसे पहले आएंगे इंट्रोडक्शन पे, इंट्रोडक्शन इंट्रोडक्शन हम पढ़ेंगे, ठीक है। उसके बाद पदार्थ का वर्गीकरण, द क्लासिफिकेशन ऑफ मैटर पढ़ेंगे। फिर हम पढ़ेंगे एटॉमिक संरचना, सर एटॉमिक स्ट्रक्चर, यहाँ पे एटम का स्ट्रक्चर पढ़ेंगे। फिर हम बॉन्डिंग चैप्टर को पढ़ेंगे। फिर तत्वों का आवर्ती वर्गीकरण पढ़ेंगे, अम्ल क्षार और लवण पढ़ेंगे, हम ऑक्सीडेशन एंड रिडक्शन पढ़ेंगे, हम गैसीय अवस्था नेचर ऑफ गैसेस के बारे में पढ़ेंगे, हम घोल या विलयन सॉल्यूशन के बारे में पढ़ेंगे, हम मोल कॉन्सेप्ट पढ़ेंगे, हम धातु अधातु पढ़ेंगे, हम कार्बन और उसके कंपाउंड पढ़ेंगे, हम पूरा पूरा ईंधन पढ़ेंगे, हम मानव निर्मित पदार्थ पढ़ेंगे और ईंधन के अंदर हम हाइड्रोकार्बन्स भी पढ़ेंगे, फ्यूल भी पढ़ेंगे, सब कुछ पढ़ने वाले हैं और ये पूरा डेप्थ में डिटेल में होगा, याद रखोगे। उसके बाद हमारा आएगा सर क्या जीव विज्ञान। और जीव विज्ञान को देखो सर मैंने किस तरीके से सर क्या प्लान किया है, किस तरीके से स्ट्रेटजी बनाई है। देखो स्ट्रेटजी में सर देखो क्या है, सबसे पहले आपका सर क्या होगा, इंट्रोडक्शन। इंट्रोडक्शन इंट्रोडक्शन के बाद सर क्या हम सेल पे अटैक करते हैं, सेल पढ़ेंगे, सेल के बाद सेल डिवीजन देखेंगे, टिश्यूज देखेंगे, न्यूट्रिशन देखेंगे, रेस्पिरेशन देखेंगे, सर्कुलेशन देखेंगे, स्केलेटन देखेंगे, नर्व सिस्टम को पढ़ेंगे, उत्सर्जन तंत्र पढ़ेंगे, हम प्रजनन तंत्र पढ़ेंगे, फिर हम हार्मोन पढ़ेंगे जिसके अंदर पाद-, पादप हार्मोन और जंतु हार्मोन, जिसे आप एंडोक्राइन सिस्टम भी कहते हो। फिर हम आनुवांशिकी पढ़ेंगे और फिर हम पोषक पदार्थों को पढ़ेंगे, बीमारियां, प्रदूषण, इकोलॉजी, प्रकाश संश्लेषण, परागण, पौधों का विभिन्न भाग तथा पौधे का वर्गीकरण, जंतु का वर्गीकरण और जैव विकास एवोल्यूशन। ये सारी चीजें हम पढ़ेंगे कहाँ पे सर, आपके बायोलॉजी के अंदर। तो देखो सर इससे बेहतरीन आपने सर क्या साइंस का स्ट्रक्चर नहीं देखा होगा। और ये सारी जो साइंस के स्ट्रक्चर होंगे ये सब मैं आपको यूट्यूब पे पढ़ाने वाला हूँ। मेरी ये सारी की सारी क्लास सर क्या याद रखोगे यूट्यूब पर शाम के छः बजे होगी। यूट्यूब पे याद रखोगे, यूट्यूब पे हम इस क्लास को छः बजे शाम को लेके आएंगे। छः बजे सर क्या करेंगे, हम शाम को लेके आएंगे यूट्यूब पे इस क्लास को, याद रखोगे कब, यूट्यूब शाम छः बजे और रात दस बजे आपको पता है मिक्स क्वेश्चन होंगे, जहाँ पे इन सारे टॉपिक्स को एक करके मिलाकर हम लेकर आएंगे। और याद रखोगे सर क्या ये सारी चीज़ें आपको सर क्या मैं आपको यूट्यूब पढ़ाने वाला हूँ, जिससे सर क्या आपका सिलेक्शन इंश्योर होगा। और वो कहते हैं ना कि मंजिल को भुलाकर जिया तो क्या जिया, दम है तो उसे पाकर दिखा। कि मंजिल को भुलाकर जिया तो क्या जिया, दम है तो उसे पाकर दिखा। और लिख दे अपने कलम से अपने कामयाबी की कहानी, और लिख दे अपने कलम से अपने कामयाबी की कहानी, और बोल उस किस्मत को ससुरी है दम तो मिटा कर दिखा। सोचना लड़के, लड़कों सोचो, लड़कियों सोचो कि अभी ये जो दुख का घड़ी है या अभी ये जो सर क्या संघर्ष है, ये जब संघर्ष आप अच्छी तरीके से निभा लिए, जब इसको आपने पार कर लिया, तो सोचो वो मोमेंट जब एक पीडीएफ आएगी, एक नोटिफिकेशन आएगा, इस नोटिफिकेशन में एक पीडीएफ होगी और उस पीडीएफ में आपका नाम, और उस नाम को पढ़ के अपने घर वालों को सुना रहे हो, आपका वो ज्वाइनिंग लेटर घर पे आता है और आपके पिताजी उस ज्वाइनिंग लेटर को एक्सेप्ट करते हैं। सोचो दोस्त क्या ही वो माहौल होगा, क्या ही वो मोमेंट होगा, क्या ही वो समय होगा। तुम सोचो। तो घर बैठो, तैयारी करो, मेहनत करो। कहते हैं ना मेहनत करो, कहते हैं ना कि हो चली है पीर पर्वत सी पिघलनी चाहिए, कि हो चली है पीर पर्वत सी पिघलनी चाहिए, इस हिमालय से अब कोई गंगा निकलनी चाहिए। हो चली है पीर पर्वत सी ससुरी अब ये पिघलनी चाहिए, इस हिमालय से कोई गंगा निकलनी चाहिए। और सिर्फ हंगामा फैलाना मेरा मकसद नहीं, सिर्फ हंगामा फैलाना मेरा मकसद नहीं, मेरी कोशिश है कि सूरत बदलनी चाहिए और मेरे सीने में ना सही तेरे ही सीने में सही, हो कहीं भी पर आग जलनी चाहिए। और ये पर्दे तो अब हिलने लगे हैं, ये पर्दे तो अब ये हिलने लगे हैं, शर्त लगी है कि ये दीवार भी हिलनी चाहिए। सिर्फ हंगामा फैलाना मेरा मकसद नहीं, मेरी कोशिश है सूरत बदलनी चाहिए, बिहार बदलना चाहिए। हैशटैग हम बदलेंगे बिहार। और याद रखोगे घर बैठे तैयारी सेल, और आप घर बैठ के तैयारी करना चाहते हो सारे सब्जेक्ट्स की विद बिहार बेस्ट टीचर के साथ, तो आप जुड़ सकते हो हमारे साथ, जिसकी फीस आपको छः सौ चालीस रुपये मात्र दिखाई दे रही होगी। आप आज ही जाओ, अपना कोड वी एस ट्वेंटी लगाना, V S twenty Vivek Singh twenty, V S twenty code लगाते ही आपको ये मैक्सिमम से मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाएगा और ये फीस आपको छः सौ चालीस रुपये दिखाई देगी। देखो टेक्स्ट बुक सुपर कोचिंग लेकर आया है, जहाँ पे crack Bihar government jobs with India super teacher. ठीक है, देखो इसमें आपको पंद्रह से अधिक वीडियो कोर्सेज हैं, मॉक टेस्ट भी मिलेगा आपको, दो सौ से अधिक स्टडी नोट्स भी मिलेंगे और पंद्रह सौ से अधिक daily live classes by expert भी आपको मिलने वाला है। देखो आपके सुपर टीचर कौन होंगे, ऋचा शर्मा मैम होंगी, सोनी विजय, गुरु रहमान और साथ ही साथ नवीन सर। मैं खुद आपको इस बैच में मिलने वाला हूँ सर क्या डिटेल में आपको पढ़ाने के लिए। तो बस आज ही जाओ, अपना बैच कर दोगे वी एस ट्वेंटी। सर क्या होगा कोड? कोड होगा आपका V S twenty, V S twenty code लगाओ और सर क्या आप अपना सर क्या कंप्लीट से कंप्लीट डिस्काउंट, पूरा डिस्काउंट लोगे और छः सौ चालीस रुपये में आपकी पूरी की पूरी बैच मिल जाएगी एकदम मिनिमम कॉस्ट में। तो आशा और उम्मीद करता हूँ सर क्या कि मैंने जो आपको बातें बताई हैं, मैंने जो आपको सर क्या रास्ते दिखाए हैं, उस रास्ते पे आप चलोगे और चलकर सर क्या अपना कल बदलोगे, अपना आज बदलोगे, कल बदलोगे, भविष्य बदल दोगे। तो हाँ, हम बदलेंगे। और सर क्या शिद्दत है, मेहनत है, दिखाएंगे दम। सो थैंक यू, जय हिंद, वंदे मातरम। I am Vivek Singh signing off from my side. Thank you. आशा उम्मीद करता हूँ सबको अच्छा लगा होगा। जय हिंद। मेरी बातें सबको समझ में आई होंगी। Thank you.